हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप सबके सपोर्ट से आज साढ़े तीन सौ सब्सक्राइबर्स की फैमिली पूरी हो चुकी है और आशा करूंगा कि जल्दी पूरे वन के सब्सक्राइबर की फैमिली कंप्लीट हो जाए। तो गाइज, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं डेली यूजेस english sentences, जिनका प्रयोग हम अपनी डेली लाइफ में बोलने के लिए करते हैं। इस वीडियो में हम आपको छोटे-छोटे वाक्यों की english बनाना सिखाऊंगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी the Nishu raj की फैमिली में जुड़ जाएं और वीडियो को लाइक करके अपने रिलेशनशिप एवं सगे संबंधियों को शेयर करें। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक एक नए मज़ेदार टॉपिक के साथ। तो आइए चलते हैं अपने english sentences की तरफ। हेलो एवरीवन, अक्सर हम अपनी डेली लाइफ में कुछ इस तरह के सेंटेंस का प्रयोग करते हैं जिनको हम हिंदी में बोलते हैं, मगर आज की इस वीडियो में हम आपको इनकी english बनाना सिखाएंगे। जैसे कि हम कुछ सेंटेंसेस का प्रयोग करते हैं, उनमें से कुछ एग्जाम्पल्स हैं: सोच कर बताता हूँ, खा कर बताता हूँ, पहन कर बताता हूँ या फिर देख कर बताता हूँ। इस तरह के सेंटेंस बनाने के लिए सबसे पहले इसका नियम को समझते हैं। तो इसका नियम होता है subject plus helping verb plus you plus after plus verb plus I N G. तो सभी वाक्यों में इस नियम का प्रयोग करना है। यदि आपको बोलना है सोच कर बताता हूँ या सोच कर बता दूंगा, तो बोलना है I will tell you after thinking, I will tell you after thinking. यदि आपको बोलना है खा कर बताता हूँ या फिर खा कर बता दूंगा, तो आपको बोलना है I will tell you after eating, I will tell you after eating. यदि आपको बोलना है पहन कर बताता हूँ या फिर पहन कर बता दूंगा, तो आपको बोलना है I will tell you after wearing, I will tell you after wearing. यदि आपको बोलना है कि देख कर बताता हूँ या फिर देख कर बता दूंगा, तो इसके लिए हमें आपको बोलना है I will tell you after seeing, I will tell you after seeing.